नमस्कार मैं सुचिलया राय डिमरी रोज की रसोई में आपका स्वागत है दोस्तो शरीर के शारीरिक और मानसिक स्वास्त को बनाए रखने के लिए आथ को स्वास्त रखना बहुत जरूरी है जो हम खाना खाते हैं कई बार वे आपके लिए हेल्दी आथ नहीं बना रहा होता यानि कि आपको डाइजेस्ट नहीं हो रहा होता इसके लिए सिर्फ खाना खाना ही जरूरी नहीं है बलकि घर में बने पीने वाले पदार्थ भी पाचन समंदी समस्याओं को दूर रखने में आपकी मदद कर सकते हैं दोस्तो सौस्तानाथ के लिए ये हैं पांच घरेलू पे पदार्थ जो घर पर असानी से बनाई जा सकते हैं पहला है चुकंदर की कांजी इसके लिए साफ जार में कटेवे 2-3 चुकंदर नमक और पानी डालकर 2-3 दिनों तक ढखकर रख दें और बाद में छान लें प्रोबाइटिक से भरपूर चुगंदर की कांजी त्यार हो जाएगी दूसरा है प्रोबाइटिक बेरी स्मूदी यह स्ट्रॉबरी, ब्लूबेरी, शैद, दूद और वैनिला के अर्क से बनाई जाती है यह आतों को मजबूती परदान करती है तिसरा है अधरक और हल्दी की चाहे चौता है पुदीना चाहे और पांचवा है छाच यह सभी घर के बने पेपदार्थ प्रोबाइटिक से भरपूर है और आपके पेट में अच्छे बैक्टीरिया के संक्या को बनाई रखने में मदद करते हैं तो दोस्तों यह था मेरा आज का वीडियो मिलूंगी ने नहीं जानकारी के साथ थैंक्स और वाचिंग रोच की रसोई